आप सभी को मेरा प्रेम भरा रादे रादे तो आज हम आपको प्रंदावन के पिर्षित गोविन देवजी मंदर में ले चलते हैं जिसे भूतों का मंदर के नाम से भी जाना जाता है अब इसे भूतों का मंदर क्यों कहते हैं यह देखने के लिए बीडियो में लाश तक बने रहे रादे रादे आप सबीकों स्री जुंडावन दामते तो आज हम आपको स्री गोविन देशी का मंदर से से भूतों का मंदर भी का जाता है पूरी जानकारी देने वाले हैं और अंदर तक पूरा घुमाने वाले हैं तो बीडियो में लाश तक बने रही है गोविन देवजी मंदिर का निर्मार सोलेवी सताबदी में राजा मान्शिंग के द्वारा करवाया गया उस शवे मंदिर में साथ मंजले हुआ करती थी इसकी साथवी मंजल पर एक विसालकाय दीपक का निर्मार करवाया गया जिसको जलाने में लगबग पचास किलो घी पर दिन लगता थी उस दीपक की कई किलो मीटर दूर तक दिखाई पड़ती थी औरंग जेव को यह बात बि केवल चार मंजल ही तोड़ पाई मंदिर की पवित्तरता को भंग करने के लिए औरंग जेव ने यहाँ पर नमाज भी पड़ी और मंदिर के गुम्मत को मजजित का आकार दे दिया कहते हैं कि औरंग जेव के द्वारा मंदिर को तोड़ने के बाद यहां मंदिर खंडर में बदल गया और यहां पर भूतों का निवास हो गया और इस्थानी मानिताओं के अनसार इस मंदिर का निर्मार रातों रात भूतों के द्वारा किया गया और सुबह के टाइम किसी महिला द्वारा चाकी चलाने पर वो भूत यहां से बाग गई आप देखेंगे कि मंदिर की कारीगरी और भबिता अभी भी इतनी बिसाल है कि इनसानों के द्वारा कई सालों में भी निर्माण किया जाना इस मंदिर का संबब नहीं है मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए राधे राधे